हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं एक बहुत ही खूबसूरत सा कॉन्सेप्ट, अंटिल और अनलेस के बीच का डिफरेंस। कैसे हम लोग ये जाने कि अंटिल का प्रयोग कहाँ करते हैं और प्यारे दोस्तों अनलेस का प्रयोग कहाँ करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों एक बहुत शानदार कॉन्सेप्ट की तरफ। और आपको बताऊं दोस्तों, अंटिल और अनलेस और दोनों का ही मतलब होता है जब तक कि नहीं और जब तक कि नहीं। चाहे वो अंटिल लिखा हो चाहे वो अनलेस लिखा हो, प्यारे दोस्तों अंटिल और अनलेस दोनों का ही मतलब होता है जब तक कि नहीं। अब मैं आपको बताता हूं अंटिल का प्रयोग कहां करते हैं, up to the time when, यानी कि उस समय तक जब, यानी उस समय तक जब, यानी it is used in the sense of time. प्यारे दोस्तों अगर हमें अगर हमें टाइम के सेंस में लेना है, अगर हमें समय के अर्थ में यूज करना है, तो जब तक कि नहीं के अर्थ में किसका प्रयोग करते हैं हम लोग, अंटिल का प्रयोग करते हैं। जैसे, जैसे यहां पर कह रहा है, अब एक बात आप ध्यान रखिएगा, अंटिल के बाद में नॉट का प्रयोग नहीं करते हैं। पहली बात, अंटिल का मतलब होता है जब तक कि नहीं, यानी समय के अर्थ में। दूसरी चीज, अंटिल एक नेगेटिव कंजंक्शन है और यही कारण है प्यारे दोस्तों हम लोग अंटिल के साथ नॉट का प्रयोग नहीं करते हैं। जैसे I shall wait for him, मैं उसका इंतजार करूंगा, अंटिल ही कम्स हेयर, जब तक कि वह नहीं आता है, यानी जिस समय तक वह नहीं आएगा मैं उसका तब तक इंतजार करूंगा। जब समय की बात आई तो हमने किसका यूज किया दोस्तों, अंटिल का। अब मैं आपसे बात कर लेता हूं अनलेस का। अनलेस का प्रयोग करते हैं इफ नॉट और if the condition is not fulfilled, यानी जब तक कि शर्त को पूरा नहीं किया जाता है, यानी यदि नहीं या जब तक कि नहीं। लेकिन प्यारे दोस्तों अगर कंडीशन के अर्थ में बात करें, अगर शर्त के अर्थ में बात करेंगे तो हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, अनलेस का। It is used in the sense of condition, condition के यूज में कर के सेंस में यूज करना होगा तो वहां पर हम लोग अनलेस का प्रयोग करेंगे। हाँ दोस्तों एक बात ध्यान रखिएगा, अनलेस के बाद भी नॉट का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि अनलेस भी एक प्रकार का नेगेटिव कंजंक्शन है। You can not qualify the exam, तुम एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर सकते हो अनलेस यू वर्क हार्ड, जब तक तुम कठिन मेहनत नहीं करोगे। यानी कि अब तुमको एग्जाम क्वालिफाई करना है तो एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए मेहनत करनी होगी, यानी कि कंडीशन है, मेहनत करो एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। यानी कि जब कंडीशन की बात होगी तो वहां पर हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, अनलेस का। तो प्यारे दोस्तों आपको समझ में आया, अंटिल और अनलेस दोनों का मतलब होता है जब तक कि नहीं, यानी समय के अर्थ में यूज करना होगा तो अंटिल और कंडीशन के अर्थ में यूज करना होगा तो अनलेस। अंटिल और अनलेस दोनों के साथ ही नॉट का प्रयोग नहीं करते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो लगा हो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.